हाय एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ एग करी क्योंकि मेरे घर में आने वाले थे गेस्ट तो मैं यहाँ पे एग को फ्राई कर रही हूँ। मैंने एग में नाइफ़ से थोड़ा सा कट करके उसमें टर्मरिक लगा के उसके बाद उसको फ्राई किया है और जब थोड़ा ये गोल्डन ब्राउन होगा तो मैं इसे निकाल लूँगी। तो बस यहाँ पे गोल्डन फ्राई हो गया है तो मैं सारे एग्स को निकाल रही हूँ। और मैं नॉनवेज बिल्कुल भी नहीं खाती हूँ, मैं सिर्फ एग खाती हूँ। तो बस गेस्ट आ रहे थे तो उसी का बहाना था कि मैं बना ली। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑयल में तेज़ पत्ता, जीरा, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी जीरा जैसे थोड़ा क्रैकल होना स्टार्ट होगा उसके बाद मैं इसमें डालूँगी finely chopped onion and green chilli. उसके बाद मैं इसे अच्छे से फ्राई करूँगी और जब ये थोड़ा सा लाइटिश ब्राउन हो जाएगा तो उसमें ऐड करूँगी मैं टमाटोज़। तो आप प्लीज़ इसी तरीके से एक बार बना के ट्राई कीजिएगा, उसके बाद मुझे बताइएगा इसका टेस्ट कैसा लगा। तो यहाँ पे मैं टमाटो को डाल दी हूँ और टमाटो थोड़ा सा जब पल्पी हो जाएगा, सॉरी जब थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। मैंने पेस्ट नहीं डाला था क्योंकि मुझे उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, मैंने इसे थोड़ा ग्रेट करके डाला था। तो उसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा salt and turmeric, kitchen king masala. उसके बाद मैंने थोड़ा सा डाला इसमें मैगी मसाला। मैगी मसाला तो मेरा बिल्कुल फेवरेट है। उसके बाद मैं इसको करूँगी अच्छे से फ्राई और जब टमाटर पल्पी हो जाए फ्राई करते करते तो आप देखिएगा मैं इसमें क्या डालूँगी। और वो मेरा बेस्ट उस उससे इतना टे, टेस्ट इतना अच्छा आता है ना। और ये है Manchurian gravy Manchurian gravy powder नोर का, और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये सबको अपने किचन में रखना चाहिए। तो बस मैं इसे फ्राई करूँगी, उसमें इस उसके बाद इसमें डालूँगी वाटर और जब थोड़ा बॉईल हो जाएगा अच्छे से ये सारा मसाला पक जाएगा तो फिर मैं डालूँगी उसमें एग्स। तो ये मैं खुद के लिए नहीं बना रही थी, अपने गेस्ट्स के लिए बना रही थी। तो मैंने सोचा शेयर करती हूँ क्योंकि मैं खुद के लिए कभी भी नहीं बनाती हूँ एग करी। <laughs> तो मैं जो मसाले की बात कर रही थी ना, वो मसाला सबके किचन में होना चाहिए। ट्रस्ट मी, ये इतना अच्छा मसाला है ना कि आपको इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। बस पनीर पनीर बेल पेपर्स को, बेल पेपर्स अनियन को फ्राई करो, उससे आप पनीर चिली मंचूरियन भी बना सकते हो, एग मंचूरियन भी बना सकते हो। पर मैं थोड़ा इसे मंचूरियन वाला टेस्ट डालना चाहती थी तो बस इसमें मैंने डाल दिया है एग्स को। और एग्स को मैं और फिर उसके बाद मैं कवर कर दूँगी ताकि जो ग्रेवी है ना वो एग्स में जाए। उसके बाद मेरा एग करी रेडी हो गया था तो मैं इसे सर्व सर्विंग बोल में निकाल ली। और आपको दिख रहा होगा कि मेरा कितना टेस्टी लग रहा है ये, ये बिल्कुल मतलब मुझे तो लग रहा था कि मैं अभी खाऊं, पर मुझे अपने गेस्ट का भी वेट करना था और उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। और ये जो मसाला है ना, ये मतलब मैं बहुत सालों से यूज़ कर रही हूँ और जो भी मेरे घर में गेस्ट आते हैं वो बिल्कुल मतलब बहुत तारीफ़ करते हैं। तो कैसा लगा? Please comment.